दोस्तों क्या आप एक best android screen recorder application ढून रहो जिसके help से दोस्तों आप अपने gameplay को record कर सको आप अपने screen को record कर सको अच्छे quality में अलगी आपको play store में तो बहुत से इस तरह के screen recorders बगईरा देखने को मिल जाती है बर दोस्तों वहाँ पे आपको कुछ major problems भी देखने को मिलती है उस application के साथ जैसे कि वहाँ पे आपको बहुत सारे ads देखने को मिलती है और दोस्तों उस application में आपको watermark भी देखने को मिलती है और एक दो चीज और कि वहाँ पे आपको दोस्तों आपके वीडियो को internal sound को record करने को option नहीं मिलती है और नहीं आपको आपको आच्छी quality में video record करने क options मिलती है अगर मिल भी जाती है तो ऐसे दोस्तों वहाँ पे आपको membership लेने के लिए कहा जाता है तो दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपका इस problem का solution लेके आ गया हूँ तो अगर आप इस channel पे नहीं हो तो चैनल को subscribe करके bell icon को जल्दी से जल्दी आप प्रेप कर लो तो चले करते हैं वीडियो को फटा के start without wasting यह सके हैं तो दोस्तों उस application का नाम है My Screen Recorder जो कि दोस्तों आपको इजली से प्ले स्टोर पे अपलेवल मिल जागे तो वहां से आप बिल्कुल फिरी में उसे डाउनलोड कर सकते हो यह बिल्कुल से फ्री एप है यहां दोस्तों इस वीडियो के description में भी मैं उस application का link दे दूँगा तो यहां से भी आप download कर सकते हो और एक बात दोस्तों और जो आगे आप Screen Recording देखने वाले हो अपने phone पे वह भी मैं इसी application के help check कर रहा हूँ तो आप वहां से analyze कर सकते हो किस तरह की quality आपको देखने को मिल रही और किस तरह का वह application है सो चलिए अब मैं लेज चलता हूँ आपको उस application पे तो application को open करते ही दोस्तों यहां पे आपको कुछ इस तरह का add-free easy interface देखने को मिलती है जहां पे कि दोस्तों यहां पे आपको first three column देखने को मिल रहा है फर्स्ट बाले column में यहां पे आप जो भी वीडियो बगेरा record करोगे वहां पे आपका यहां पे save हो जाएगा जहां पे दोस्तों आपको 720p मतलब HD का support देखने को मिल रही है तो यहां से आप अपने according कोई साभी quality यहां पे आप select कर सकते हो and next यहां पे दूसरा आपको video quality देखने को मिल रही है जहां पे दोस्तों आपको 1 Mbps, 2 Mbps, highest 8 Mbps तका support देखने को मिल रही है इसका मतलब कि आप जितना ज़्यादा Mbps select कर रही हो तो उतना अच्छा आपको qualities वगेरा देखने को मिल रही है आपके screen recorder के आगे यहां पे दोस्तों FPS का भी यहां पे आपको support देखने को मिल रही है यहां से अपने according आप FPS भी select कर सकते है यहां पे मेरे पास highest 40 FPS देखने को मिल रही है बड़ दोस्तों यह जो 40 FPS यह मेरे device के capability के according आई है अगर आपके device 60 FPS support करती है तो वहां पे आपको 60 FPS देखने को मिलने वाली है तो मेरे suggestion से दोस्तों अगर आप normally recording वगेरा करते हो तो यहां पे आप 25 FPS या 30 FPS तक record करो आपको अच्छी quality देखने को मिलने वाली है आगे का option आती है record audio जी यहां दोस्तों इसके help से दोस्तों आप अपने वीडियो के अपने gameplay के internal audio को record कर सकते हो like आप gameplay करते हो तो gameplay के अंदर के सभी sound को आप easily से record कर सकते हो तो बस आप इसे बस enable करने के बाद आगे यहां पे दोस्तों video location देखने को मिलने इसके help से आप दोस्तों जान सकते हो कि आप जो भी इस application से record करके वहां कहां पे जाके save हो रहा है तो simply से यहां पे आपका लिखा आ रहा है next यहां पे दोस्तों आपको option आ रही है hide the record window when record तो simply से अगर आप इसे enable रखते हो तो then दोस्तों यहां पे आपको एक shortcut मिलेगी simply से एक यहां पे side में आपको goal आकार का यहां पे एक shortcut देखने को मिले है जिसके help से दोस्तों आप अपने video को पाउज कर सकते हो and उसे record save कर सकते हो मतलब इस तरह के और कुछ shortcuts वगिर आपको देखने को मिलने बाली है and next यहां पे दोस्तों countdown का भी support यहां पे देखने को मिले है यहां पे दोस्तों default 3 second का countdown support इस application में आपको देखने को मिले रहे हैं तो अगर आप countdown on करना चाहते है तो simply से आप बसी इसे enable कर दोगो तो यही simple सा easy to use application था and मैं भी इसे use कर रहा हूँ बहुत दिन से तो मेरे experience से दोस्तों यह best application है आप इस पे जा सकते हो without कोई problem so दोस्तों I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगए जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दो और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकान को जरूर से जरूर क्राइब कर दो तक के लिए जया है दोस्तों इसी तरह के वीडियो के साथ मिलता हूं